आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है jabalpur zile ki chitthi। आलेख सुरभि तिवारी, वाचक प्रशांत सेंगर। जबलपुर जिले में कोरोना वायरस के संक्रमण के खतरे से बचने और मास्क लगाने के प्रति आमजनों को जागरूक करने के लिए यातायात विभाग द्वारा विशेष अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के तहत बगैर मास्क लगाए पकड़े गए लोगों को जुर्माने के बजाय उन्हें मास्क लगाने के लिए सख्त हिदायत दी जा रही है। वहीं वृद्धजनों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए जिला कलेक्टर कर्मवीर शर्मा द्वारा वृद्धजनों की सुरक्षा का एक अनूठा अभियान चलाया जा रहा है। अभियान के तहत पचपन वर्ष से अधिक उम्र के करीब सत्तर हजार से अधिक व्यक्तियों को चिन्हित कर उनका data district corona control and command centre में दर्ज किया गया है। टेलीमेडिसिन सेंटर बुजुर्गों से फोन पर संपर्क करके न केवल उनके स्वास्थ्य की सतत मॉनिटरिंग कर रही है, बल्कि स्वास्थ्य खराब होने पर उन्हें अस्पताल में भी भर्ती कराया जा रहा है और कोरोना वायरस से बचाव के प्रति भी जागरूक किया जा रहा है। गौरतलब है कि जबलपुर जिले में चलाया जा रहा यह अभियान प्रदेश में अपनी तरह का एक अनूठा अभियान है। इधर जिला और स्वास्थ्य प्रशासन ने आगामी दिनों में कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे की आशंका और इससे निपटने के लिए पुख्ता इंतजाम कर लिए हैं। यहां कोविड केयर पलंग की संख्या पाँच सौ अड़सठ से बढ़ाकर दो हजार पिचासी बेड कर दी गई है। तो वहीं ऑक्सीजन बेडों की संख्या में भी इजाफा करते हुए वर्तमान में आठ सौ पिचहत्तर नए पलंग तैयार किए गए हैं। जबलपुर जिले में भी संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान दिवस पर याद किया गया। हाईकोर्ट के सिल्वर जुबली हॉल में राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा आयोजित किए गए एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए हाईकोर्ट के acting chief justice Sanjay Yadav ने कहा कि विधिक सेवा संस्थान समाज के अंतिम व्यक्ति तक लाभ पहुंचाकर संविधान में वर्णित आदर्शों को पूरा कर सकते हैं। कार्यक्रम के दौरान कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश ने मंडला के ग्राम मलपठार को विवाद विहीन ग्राम घोषित किया और ई मध्यस्थता केंद्रों का भी शुभारंभ किया। गत दिवस जबलपुर जिले के प्रभारी मंत्री और प्रदेश के कृषि मंत्री जिले के अधिकारियों से पहली बार रूबरू हुए। बैठक के दौरान उन्होंने जिले में एक दिसंबर से इकतीस दिसंबर तक बीपीएल राशन कार्ड बनाए जाने सहित अन्य सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए एक माह तक बड़ा अभियान चलाने के निर्देश दिए। कोरोना संक्रमण काल के लिए जिला स्तर पर की गई तैयारियों की समीक्षा करते हुए शहरी क्षेत्रों के साथ ही गांवों में भी जनप्रतिनिधियों के साथ समन्वय स्थापित कर जागरूकता अभियान चलाने पर उन्होंने जोर दिया। जिले में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए किए जा रहे प्रयासों की भी प्रभारी मंत्री ने सराहना की। जिले में सोलह नवंबर से शुरू हुई समर्थन मूल्य पर धान की खरीदी में इस बार धान की बेहतर पैदावार को देखते हुए प्रशासन ने चार लाख पचास हजार मीट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य निर्धारित किया है। जिला विपणन अधिकारी रोहित बघेल ने बताया है कि जिले में पंजीकृत चवालीस हजार से अधिक किसानों से समर्थन मूल्य पर धान खरीदी के लिए एक सौ तीन केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें से शुरुआती दौर में पंचानवे केंद्रों में खरीदी की जा रही है।
उन्होंने बताया कि धान खरीदी के लिए प्रतिदिन तकरीबन 500 से अधिक एसएमएस भेजे जा रहे हैं, जिससे किसानों को खरीदी केंद्रों पर किसी भी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े। उन्होंने बताया कि धान के लिए एक लाख हेक्टेयर से ज्यादा रकबा चिन्हित किया गया है। वहीं धान उपार्जन की समीक्षा करते हुए सांसद राकेश सिंह ने कहा है कि खरीदी के पुख्ता इंतजाम होने चाहिए और बिचौलियों पर कठोर कार्रवाई की जाए। कलेक्टर ने बताया कि अभी तक किसानों से 1880 क्विंटल धान का उपार्जन किया जा चुका है। जबलपुर जिले में निकाय चुनाव को लेकर सियासी हलचलें तेज होने लगी हैं। नगर निगम के उन्यासी वार्डों की आरक्षण प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब महापौर पद के आरक्षण प्रक्रिया के पूरे होने का बेसब्री से इंतजार है। गौरतलब है कि पिछली बार महापौर पद सामान्य महिला वर्ग के लिए आरक्षित हुआ था। कचरे से बिजली उत्पादन और सोलर एनर्जी के मामले में देश भर में अपनी अलग पहचान बना चुका जबलपुर नगर निगम अपने कठौदा स्थित विद्युत प्लांट से रोजाना ग्यारह दशमलव पांच मेगावाट बिजली उत्पादन कर रहा है। इस प्लांट से महीने भर में 345 मेगावाट बिजली का उत्पादन होता है। वहीं निगम द्वारा शहर के जल शोधन यंत्रों में लगाए गए सोलर पैनलों से भी प्रतिदिन 3160 किलोवाट सोलर एनर्जी का उत्पादन किया जा रहा है। निगम के कार्यपालन यंत्री ने बताया है कि जल्दी ही निगम अपनी खाली पड़ी जमीनों और बड़े भवनों में भी सोलर पैनल स्थापित करने की योजना बना रहा है। जबलपुर शहर को नए साल में 200 नई इंट्रा बसों की सौगात मिलने जा रही है। बसों का टेंडर हो चुका है। बसें ग्रास कॉस्ट कॉन्ट्रैक्ट मॉडल यानी जीसीसी पर संचालित की जाएंगी। इसके तहत बसों की खरीदी ऑपरेटर्स करेंगे और उन्हें जीसीटीएसएल प्रति किलोमीटर के हिसाब से पेमेंट करेगा। जीसीटीएसएल के टाइमिंग शेड्यूल के हिसाब से ही बसों का संचालन ऑपरेटर्स को करना होगा। बसों का संचालन अमृत योजना के तहत किया जाएगा। इसके साथ ही jabalpur zile ki chitthi समाप्त हुई।